तो लीजिए गाइस, आरआरबी ने एक बार फिर से छात्रों के साथ छल करने वाला एक नोटिफिकेशन जारी कर ही दिया। अभी मैंने कुछ देर पहले आपके सामने आरआरबी, Rrc group D के बारे में जो प्रीवियस नोटिफिकेशन था, जब फॉर्म फिल की गए थे तो उस नोटिफिकेशन के आधार पर क्या-क्या चीजें की गई थी, उसमें बोला गया था कि 3 गुना छात्रों को बुलाया जाएगा, सीबीटी फर्स्ट एग्जाम होगा, पोस्ट वाइज लेवल वाइज यानी कि कट ऑफ होगी, है ना। ये सब चीजें मैंने अभी आधे घंटे पहले एक वीडियो अपलोड की है नोटिफिकेशन के आधार पर। लेकिन रेलवे ने जो अभी ताजा अपडेट दिया है आज की डेट में, ये देखिए RRC zero one by two thousand nineteen level one post, तो ये ग्रुप डी के लिए नोटिफिकेशन जारी किया है जी, नया नोटिफिकेशन। और देखिए इस नोटिफिकेशन के जरिए उन्होंने क्या सफाई दी है और क्या कहना चाह रहे हैं। देखिए वीडियो में आगे बढ़ने से पहले गाइस मैं आपको बता दूं कि ये हमारी वेबसाइट है गुरु किताब डॉट कॉम, जिसके बारे में आप जानते हैं। यहाँ पर आप आरआरबी, RRC group D है, ठीक है, Rrc group D, इसके अलावा आप एनटीपीसी की तैयारी कर रहे हैं तो एनटीपीसी के टेस्ट सीरीज, ठीक है, टेस्ट सीरीज की पीडीएफ भी आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर आ, सारे लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिए हैं। इसके अलावा आप Static GK, जीके की तैयारी कर रहे हैं, मैथ्स आपको तैयार करना है, रीजनिंग आपको तैयार करना है, तो सारी पीडीएफ आपको यहाँ पर हमारी इस वेबसाइट में आ, मिल जाती है। आपको कहीं भी उधर उधर भटकने की जरूरत नहीं है, सीधा इस वेबसाइट पर आइए गुरु किताब डॉट कॉम। बहुत ही कम रीजनेबल से डिस्काउंट वाले प्राइस, 50% डिस्काउंट पर सारे ऑफर चल रहे हैं, तो आप कोई भी बुक को यहाँ से आ, डाउनलोड करके अपनी तैयारी को बेहतर बना सकते हैं। पॉइंट वन पढ़िए। सबसे पहले तो देखिए वन में exam schedule for CBT one and introduction of CBT two, यानी कि ग्रुप डी में भाई अब CBT 2 भी होगा, मेन एग्जाम भी होगा। In view of the large number of applications received, railway have decided to conduct two stage computer based test CBT two CBTs in terms of para three of the important instruction. तो पैरा में ही चेंज कर दिया जो उन्होंने पुराना नोटिफिकेशन दिया था। क्लियर। तो first stage CBT first starting from twenty third Feb two thousand twenty two. चलो ये तो क्लियर है कि 23 फरवरी से आपका एग्जाम होगा, है ना। तो अब इन्होंने जो सीबीटी फर्स्ट का सिलेबस था वो तो आप जानते थे, अब CBT 2 का भी सिलेबस उन्होंने जारी कर दिया है। देखिए एग्जाम का ड्यूरेशन वही 90 मिनट का है, science 30, mathematics 30, general intelligence reasoning 35 और जनरल अवेयरनेस और करंट अफेयर 25, यानी कि 120 सवाल हो गए 90 मिनट में, है ना। जिस तरह से 120 सवाल CBT 2 एनटीपीसी के में पूछा जाता है। उसके बाद जी इन्होंने क्या कहा है, short listing of candidate of CBT two 15 times of notified vacancies, यानी कि जो वैकेंसीज हैं उनका 15 गुना छात्रों को बुलाया जाएगा, ऐसा ये इस नोटिफिकेशन में बोलकर चल रहे हैं। अब बाद में पता चलेगा उसकी क्या सच्चाई है, वो तो जब रिजल्ट आएगा आप लोगों के सामने। ये इन्होंने कुछ नॉर्मलाइजेशन का पूरा एक फॉर्मूला शेयर किया आप लोगों के साथ कि किस तरह से नॉर्मलाइजेशन किया जाएगा। इसको मैं विस्तार से अलग से समझाऊंगा कि ये कैसे काम करेगा, कितने मार्क्स बढ़ सकते हैं आप लोगों के, बढ़ते हैं और घटते हैं भी हैं मार्क्स। जैसे कि मैं हमेशा बताते आया हूं कि नॉर्मलाइजेशन में मार्क्स कम भी होते हैं, तो वो सारी चीज़ें मैं आपको आने वाली वीडियोस के अंदर क्लियर करके चलूंगा कि कितने मार्क्स बढ़ सकते हैं, कितने घट सकते हैं। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बारे में इन्होंने यहाँ पर ये चीज़ क्लियर किया, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है इम्पेनलिंग ऑफ कैंडिडेट। तो सीबीटी फर्स्ट और पीईटी के लिए जो फाइनली जब CBT 2 पास हो जाएगा तो उसमें 1.05 टाइम्स कैंडिडेट को बुलाया जाएगा, ठीक है, ऐसा कुछ यहाँ पर मेंशन है। Based on performance of candidate in CBT 2, ये पुराना वाला नोटिफिकेशन है, उसमें ऐसा बोला गया था। अब क्या है, based on the performance of candidate in CBT 2 subject to their qualifying in PET, the number of candidate to be called for document verification DV shall henceforth be equal to the number of notified vacancies, यानी कि वन रेशियो वन के हिसाब से आ, वो रखा जाएगा, ठीक है। चलिए, तो यहां भी अमेंडमेंट होने लगे हैं अब, क्लियर। तो ये है सारा। तो यानी कि अब आपके सामने क्या चीज चैलेंज हो गया, एक तो चैलेंज हो गया जी आपका कि अब आपको CBT 2 भी देना है, है ना, और सीबीटी फर्स्ट के बाद CBT 2 भी आपको देना है। और यहाँ पर ये भी चीज़ है, एक चीज़ और मैं दिखाना चाहता हूँ आपको। तो गाइज ये देखिए, ये रिवाइज पोस्ट का पैरामीटर है पूरा, assistant workshop mechanical, assistant bridge, C and W mechanical, तो इस हिसाब से इन्होंने यहाँ पर uh, ये दिया है, ठीक है। मिनिमम मिनिमम एजुकेशन क्वालिफिकेशन दिया है, टेंथ पास या फिर ITI from institution recognised by NCVT SCVT, ठीक है। और तो अब सवाल ये बनता है कि अगर सीबीटी फर्स्ट होता है तो अब ये चीज़ तो क्लियर हो गई है जी, सीबीटी फर्स्ट और CBT 2 दोनों होता है, तो अब रेलवे जो है ना, जो आपकी कट ऑफ जारी करेगा वो पूरा पूरा मैं दावे के साथ कह सकता हूँ पोस्ट वाइज यानी कि लेवल वाइज ही कट ऑफ यहां पर फिर से आपके सामने रखने वाला है। तो अब आपको सरप्राइज होने की जरूरत नहीं है कि एकदम से आपको पता चलता रेलवे ने चलो ठीक है एग्जाम से करीब करीब एक महीना पहले आपको ये नया नोटिफिकेशन देके एक सरप्राइज पहले ही वो खत्म कर दिया है। अब आप अभी सरप्राइज हो जाइए एग्जाम देने से पहले ही। पहले सोच रहे थे कि केवल सीबीटी फर्स्ट देना है, है ना, फिजिकल टेस्ट देना है, मेडिकल देना है और एग्जाम पास हो जाएगा, लेकिन अब सीबीटी फर्स्ट भी है, CBT 2 भी है, फिर फिजिकल है, फिर मेडिकल है, तब जाकर सिलेक्शन होगा, है ना। और सीबीटी फर्स्ट में सबसे बड़ा बखेड़ा तो वही होता है लेवल वाइज कट ऑफ का, POSTWISE CUTOFF का। तो ये अभी का हाल ही का जो अभी थोड़ी देर पहले आरआरबी ने अपने हवाले से नोटिफिकेशन जारी किया है। क्लियर गाइस? तो यही एक अमेंडमेंट जो आया है रेलवे की तरफ से, वही मुझे आपके साथ शेयर करना था। I hope कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो तो पसंद आई होगी, लेकिन वीडियो में बताई गई बातें पसंद नहीं आई होगी, लेकिन फिर भी मैं चाहूंगा कि वीडियो को लाइक करें, शेयर करें दोस्तों के साथ, और इसी तरह की इंफॉर्मेटिव या कोई भी ऑफिशियल अपडेट आता है उससे रिलेटेड मैं वीडियोस आपके लिए लेकर आता रहूंगा। वीडियो के साथ साथ लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ले बाय, thank you.